नमस्कार दोस्तों, welcome to Doorstep Education Point. आज की क्लास में हम ईवीएस के कुछ प्रश्नों को डिस्कस करने जा रहे हैं। CTET की परीक्षा जो 2024 में कंडक्ट करवाई जा रही है उसको ध्यान में रखते हुए हम इस वीडियो को रिकॉर्ड कर रहे हैं। अगर आप इन वीडियोस को बड़े ही ध्यान से देखेंगे, समझेंगे तो आपका CTET का एग्ज़ाम बहुत ही अच्छा जाएगा, क्योंकि यहाँ पर आपको क्वेश्चंस को हम समझाएंगे ही नहीं, अच्छे तरीके से कंसेप्ट भी समझाएंगे कि अगर किसी क्वेश्चन का जवाब सही है तो वो जवाब क्यों सही है और बाकी के जवाब क्यों गलत हैं। बड़े ही अच्छे तरीके से सभी ऑप्शंस को समझते हुए आगे चलेंगे। सो वीडियो की शुरुआत करने से पहले अगर आपने हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें और लास्ट में अगर आपको वीडियो पसंद आती है तो आप इस वीडियो को भी लाइक कर सकते हैं। सो शुरुआत करते हैं आज के हमारे पहले प्रश्न से। पहले मैं प्रश्न को अंग्रेजी में पढ़ूंगा, उसके बाद हम हिंदी में भी उस प्रश्न को पढ़ने के बाद समझेंगे कि क्वेश्चन में क्या डिमांड करी जा रही है और उसके बाद हम देखेंगे कि कौन सा जो आंसर है, कौन सा जवाब है उस क्वेश्चन की डिमांड को पूरा करता है। पहले प्रश्न को देखें, teacher wants to select synchronous communication with her students for teaching EVS, which of the following will she choose? एक शिक्षिका है, टीचर है किसी क्लास की, ईवीएस पढ़ाना चाहती है। सो ईवीएस पढ़ाने के लिए, पर्यावरण विषय पढ़ाने के लिए उसको क्या करना चाहिए के लिए अपने विद्यार्थियों के साथ तुल्यकालिक संप्रेषण का चयन करना चाहती है। तो आपको क्या लगता है उसे क्या करना चाहिए? पहले ऑप्शन में दिया गया है phone calls, pre recorded videos, teleconferencing की phone call, pre recorded video, teleconferencing, या फिर ऑप्शन नंबर दो email, social media post, phone calls की email, social media post, phone call. इसकी हिंदी को में हम इंग्लिश में ही बोलेंगे। तीसरी ऑप्शन में लिखा गया है इंस्टेंट मैसेजिंग, ब्लॉग्स, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग की त्वरित संदेश, ब्लॉग, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, और लास्ट में दिया गया है video conferencing, online chat sessions, phone calls, video conferencing, online chat सत्र और फोन कॉल्स। आप इस क्वेश्चन का जवाब कैसे देंगे? अगर आपको पता होगा सिंक्रोनस कम्युनिकेशन का मतलब क्या होता है। सिंक्रोनस कम्युनिकेशन के मतलब की बात करें तो इसमें रियल टाइम इंटरेक्शन को हम कहते हैं कि रियल टाइम में हमें जो पढ़ाने वाला है और जो सीखने वाला है उसको क्या करना पड़ेगा, उसको आपस में इंटरेक्ट करना पड़ेगा। सेंडर और रिसीवर दोनों की बात कही जा रही है। जैसे कि बच्चे होंगे वो रिसीवर होंगे कि बच्चे भी एक्टिव तरीके से इसमें पार्टिसिपेट करेंगे और जो पर्सन सिखाने वाला होगा वो भी क्या करेगा, एक्टिव तरीके से पार्टिसिपेट करेगा। ऑप्शन नंबर एक में देखें तो यहाँ पर प्री रिकॉर्डेड वीडियोस की बात कही जा रही है, मतलब कि पहले से किसी ने वीडियोस को रिकॉर्ड कर दिया गया, कर दिया होगा, उसके बाद हम उससे बच्चों को पढ़ाएंगे, तो ये ऑप्शन गलत हो जाएगा। ऑप्शन नंबर दो को देखेंगे तो यहाँ पर बात बताई जा रही है ईमेल, सोशल मीडिया पोस्ट या फिर फोन कॉल से। फोन कॉल्स तो चलो ठीक है, बट ईमेल की अगर हम बात करें तो ईमेल में हम एक्टिव तरीके से बच्चों को कोई भी चीज़ नहीं सिखा सकते। अगर मुझे आज किसी ने मेरी ईमेल आईडी पर ईमेल भेजी है तो कोई ज़रूरी नहीं है कि मैं आज ही उस ईमेल को देखूंगा, मतलब ये कि ये एक्टिव तरीका नहीं होगा। ऑप्शन नंबर तीन की बात करें तो इंस्टेंट मैसेजिंग, ब्लॉग्स, टेलीकॉन्फ्रेंसिंग, कुछ हद तक हम इसको सही मान सकते हैं, बट ऑप्शन नंबर चार को देखते हैं, video conferencing, online chat sessions, phone calls. इसमें देखो कितना वाइडर पर्सपेक्टिव है। इसमें बताया जा रहा है कि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग हो, हो सकती है, जैसे कि हम वीडियो कॉल करते हैं, व्हाट्सएप वगैरह पर भी कॉल कर लेते हैं, तो वहां पर हम एक दूसरे से रियल टाइम में बात कर पाते हैं। अगर यही लाइव क्लास होती तो आप यहां पर कमेंट सेक्शन में कमेंट कर रहे होते कि सर ये वाला जो प्रश्न है ये हमें नहीं समझ आया। तो मैं अगर छोटे बच्चों को ईवीएस का कह सकते हैं कि कोई टॉपिक सिखाना चाहता हूं और इन्होंने क्वेश्चन में यह भी लिख दिया था कि सिंक्रोनस कम्युनिकेशन हम करना चाहते हैं, एक्टिव तरीके से रियल टाइम में हम सेंडर और रिसीवर को एक साथ कह सकते हैं कि उनकी इंटरेक्शन होनी चाहिए, तो ऑप्शन नंबर डी ही इसका जवाब सही होगा, क्योंकि वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग में एक दूसरे से बात कही जा सकती है, बच्चे क्वेश्चंस भी पूछ सकते हैं और इसमें बच्चों की क्रिटिकल थिंकिंग भी डेवलप होगी। सो ऑप्शन नंबर चार को आप सही लगा सकते हैं। क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। क्वेश्चन नंबर दो में पूछा जा रहा है इफ थीम ट्रैवल, कि यदि थीम यात्रा है, railway station depicts utilization of communities resources in EVS, which of the following will complete theme? Food, यदि थीम यात्रा रेलवे स्टेशन ईवीएस में एक सामुदायिक संसाधन के उपयोग को दर्शाता है तो निम्नलिखित में से कौन पूरा करेगा थीम भोजन को। बात करते हैं ट्रैवल की, तो ट्रैवल को यहां पर दिखाया गया है कि जो रेलवे स्टेशन होता है उसको हम यूटिलाइज करते हैं ट्रैवल के लिए। इसी तरह अगर हम फूड की बात करें तो फूड की थीम क्या होगी, क्या ये एग्रीकल्चरल फार्म होगा, कृषि फार्म, या फिर ऑप्शन नंबर दो फॉरेस्ट जंगल, तीसरी ऑप्शन में शॉपकीपर दुकानदार, या फिर ऑप्शन नंबर चार फार्मर या फिर किसान। बात करें ऑप्शन नंबर एक या चार में से आपका जवाब सही होने वाला है। आपका जवाब यहां पर एग्रीकल्चर फार्म होगा। क्यों होगा इसके बारे में भी बात कर लेते हैं। जैसे रेलवे था, रेलवे क्या है, एक रिसोर्स है जिसको यूटिलाइज किया जाता है ट्रैवल के लिए। इसी तरह जो एग्रीकल्चर फार्म है ये भी एक कम्युनिटी रिसोर्स है जिसको हम यूटिलाइज करेंगे फूड के लिए। फूड को प्रोड्यूस करने के लिए, उत्पादन करने के लिए हम इस्तेमाल करेंगे कृषि, कृषि फार्म को। सो ऑप्शन नंबर जो आपका एक है वो बिल्कुल आपका सही जवाब होगा। इसी तरह आप ऑप्शन नंबर ए को सही लगा सकते हैं। इसी के साथ हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। While teaching EVS, a teacher statement question which encourage student to elaborate on an answer either on their own or from the response of their peers is. EVS शिक्षण के दौरान आप बच्चों को ईवीएस पढ़ा रहे हैं, एक शिक्षक का बयान प्रश्न जो विद्यार्थियों को स्वयं या अपने साथियों की प्रतिक्रियाओं से उत्तर को विस्तृत करने के लिए प्रोत्साहित करता है। आपको क्या लगता है, आप बच्चों को क्या पढ़ा रहे हैं? आप बच्चों को ईवीएस पढ़ा रहे हैं। अ टीचर स्टेटमेंट क्वेश्चन कि एक टीचर है वो क्या कर रहे हैं, बच्चों को इनकरेज कर रहे हैं कि वो जो अपना आंसर है वो क्या करें, student to elaborate on an answer, कि अपने साथियों की प्रतिक्रियाओं से उत्तर का विस्तृत करने के लिए प्रोत्साहित करता है। तो आपको क्या लगता है इसका जवाब कौन सा होगा? प्रॉबिंग होगा, कंडीशनिंग, चेनिंग या फिर ट्रायल एंड एरर। खोजपूर्ण प्रश्न, कंडीशनिंग, चेनिंग या फिर परीक्षण और त्रुटि। सही जवाब की बात करें तो आपको क्या लगता है? वीडियो को पॉज करें और खुद इसका जवाब देने की कोशिश करें। सही जवाब तो मैं इस वीडियो में दे ही दूंगा। इसका सही जवाब होने वाला है प्रोबिंग। प्रोबिंग ही इसका सही जवाब क्यों होगा इसके बारे में भी हम बात कर लेते हैं। प्रोबिंग खोजपूर्ण प्रश्न में हम बच्चों से क्वेश्चन पूछते हैं और ऐसी बातें बोलते हैं जिससे बच्चे एनकरेज हो पाएं, उत्साहित हो पाएं सही जवाब देने के लिए, और उनके जो जवाब होंगे वो भी एलोबरेटिव होंगे। बच्चों की क्रिटिकल थिंकिंग भी डेवलप होगी, बच्चे और गहराई से सोच पाते हैं। सो ऑप्शन नंबर एक को आप सही करेंगे। कंडीशनिंग क्या होती है? कंडीशनिंग की अगर हम बात करते हैं तो इस प्रोसेस में बच्चे एसोसिएट कर पाते हैं और रेनफोर्समेंट की मदद से चीज़ों को सीखते हैं। जैसे कि मान लीजिए अगर बच्चे ने कोई काम किया तो हमने उसको शाबाशी दी अगर उसने अच्छा काम किया था। अगर उसने बुरा काम किया तो हमने उसको शाबाशी नहीं दी, हमने उसको सजा दी। सो इसे हम कह सकते हैं कंडीशनिंग होगी इससे बच्चों की। तीसरे ऑप्शन में आप देख सकते हैं यहां पर लिखा हुआ है चेनिंग। चेनिंग क्या होती है? चेनिंग की अगर हम बात करें तो मान लीजिए आप किसी काम को करना चाहते हैं, आप किसी काम को करने के लिए आप उस काम को तीन चार पार्ट्स में डिवाइड कर देते हैं। मान लीजिए आपने अपने हाथ धोने हैं नल पर, तो आप क्या करेंगे, सबसे पहले टूटी चलाएंगे, फिर अपने हाथ गीले करेंगे, फिर साबुन वगैरह लगाएंगे, फिर हाथ धोने के बाद आप टूटी बंद करेंगे। सो जब आप तीन चार स्टेप्स में एक काम को बांट देंगे तो आप क्या करते हैं, आप उस काम को करना सीख जाते हैं। ये बस एक उदाहरण थी, इसको हम चेनिंग का नाम दे सकते हैं। ट्रायल एंड एरर में क्या होता है, trial and error theory, theory के बारे में भी आपको पता होगा कि ये क्या है, एक प्रॉब्लम सॉल्विंग अप्रोच है जिसमें हम क्या करते हैं, बहुत सारी ट्राई लगाते हैं किसी सोल्यूशन को निकालने के लिए। जैसे मान लीजिए आप क्या करने वाले हैं, आप एक दरवाजे को खोलने वाले हैं और आपके पास काफ़ी सारी चाबी हैं, तो आप सभी चाबियों को क्या करेंगे, आप ट्राई करने वाले हैं, तो इसी को हम ट्रायल एंड एरर कह सकते हैं। तो इसका सही जवाब मैंने आपको बता दिया, खोज पूर्ण प्रश्न, इसका सही जवाब होगा ऑप्शन नंबर एक क्या है, सही जवाब है। इसके बाद हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न देखिए, अनीता की बात कही जा रही है। Anita prepare a unit plan to teach the theme family, कि अनीता नाम की एक टीचर हैं, वो परिवार थीम को पढ़ाने के लिए एक इकाई योजना तैयार करती हैं। निम्नलिखित में से कौन सा उसकी इकाई योजना का शीर्षक होगा? Families, migrating families. Option number दो में लिखा है types of families, nuclear and joint, परिवार के प्रकार एकल और संयुक्त। ऑप्शन नंबर तीन में लिखा है family relationships with a family, परिवार एक परिवार के भीतर संबंध। या फिर होगा ऑप्शन नंबर चार family relationships, gender roles, occupation as socio cultural entity in changing times, की परिवार संबंध, लिंग भूमिकाएं, व्यवसाय बदलते समय में सामाजिक सांस्कृतिक इकाई के रूप में। सही जवाब आपका क्या होने वाला है? आप वीडियो पॉज करने के बाद इसका सही आंसर बताएं, इसके बाद मैं आपको बताऊंगा इसका सही आंसर क्या होने वाला है। सही आंसर की बात करें तो सही जवाब होने वाला है आपका ऑप्शन नंबर डी। क्यों? क्योंकि ये एक कॉम्प्रिहेंसिव ओवरव्यू दिखा रहा है जो कि उनका कह सकते हैं थीम था, परिवार, इनका जो थीम था फैमिली थीम के अकॉर्डिंग देखें तो ये सारी चीजें बता रहा है जो ऑप्शन नंबर चार है कि परिवार संबंध, लिंग भूमिकाएं, व्यवसाय बदलते समय में सामाजिक सांस्कृतिक इकाई के रूप में। इस यूनिट में हम जब इस नाम को पढ़ते हैं ऑप्शन नंबर चार में जो ऑप्शन लिखी हुई है तो हमें पता लगता है कि ये यूनिट जो लिखी हुई है इसमें सारी चीजें कवर हो जाती हैं फैमिली थीम की, जैसे कि रिलेशनशिप की भी बात कर दी है, जेंडर रोल्स की भी बात कर दी है, ऑक्यूपेशन भी इसमें आ जाएगा और साथ में और भी जो चीजें हैं जैसे सोशियो कल्चरल एंटिटी होगी, वो सारी चीजें इसमें शामिल हैं। तो बाकी और ऑप्शनों को देखते हैं तो इसमें थोड़ी थोड़ी बातें कही गई हैं। सो ऑप्शन नंबर चार को हम कह सकते हैं कि अनीता ने जो यूनिट प्रिपेयर की है बच्चों को पढ़ाने के लिए फैमिली थीम के बारे में, तो सबसे जो अच्छा टाइटल होने वाला है ऑप्शन नंबर चार। ऑप्शन नंबर चार के साथ चलेंगे और इसी के साथ हम देखते हैं अगला प्रश्न। अगला प्रश्न यहाँ पर श्रीमती शीतल के बारे में बताया जा रहा है। Sheetal likes to use stories and poems in primary classes to explain various concept of EVS. Sheetal नाम की एक मैडम है श्रीमती जी, ये क्या करती हैं ईवीएस पढ़ाने के लिए बच्चों को विभिन्न अवधारणाएं जो होती हैं वो उनका इस्तेमाल करती हैं। इसके साथ इन बात कही जा रही है the most appropriate logic for using stories and poem is to. आपको क्या लगता है कि उनके द्वारा जो कहानियों और कविताओं का प्रयोग किया जा रहा है उसका आपको क्या लगता है कि सबसे अच्छा लॉजिक क्या होगा इन कहानियों और पोएम्स को यूज करने का। पहले आप ऑप्शंस को ध्यान से पढ़ें, उसके बाद आपने सही जवाब देना है। पहला ऑप्शन देखिए, complete the EVS syllabus as well as student have heard them before coming to school, कि ईवीएस के पाठ्यक्रम को पूरा करना, साथ ही साथ विद्यार्थियों को, विद्यार्थियों का स्कूल में आने से पहले इनको सुना होना। यहां पर ईवीएस का सिलेबस पूरा करने की बात कही जा रही है कि इन्होंने कहा है कि जो भी इनके द्वारा किया जा रहा है, शीतल के द्वारा जो भी किया जा रहा है, जैसे कि कहानियों का इस्तेमाल करना, पोयम का इस्तेमाल करना, काफ़ी सारे कंसेप्ट को पढ़ाने के लिए, इससे ईवीएस का जो सिलेबस है इस ये कंप्लीट हो जाएगा और बच्चे क्या करेंगे, बच्चे स्कूल आने से पहले ये सारी चीज़ें सुन लेंगे। क्या आपको लगता है ये जवाब सही होगा? या फिर option number B, encourage the student to write their own poems and story, विद्यार्थियों को अपनी कविताएं और कहानियों को लिखने के लिए प्रोत्साहित करना, कि अगर हमने बच्चों को कोई कहानी बता दी है ना तो बच्चे खुद ही अपनी कहानियां लिख लेंगे। या फिर ऑप्शन नंबर सी होगा, make the student aware of diversity in language and culture, कि विद्यार्थियों को भाषा और संस्कृत में विविधता के बारे में जागरूक बनाना, कि हम स्टूडेंट्स को क्या करने वाले हैं, अवेयर करने वाले हैं। किन चीज के बारे में अवेयर करने वाले हैं हम, भाषा और संस्कृत में जो विविधता पाई जाती है उसके बारे में हम बच्चों को जागरूक कर, करना चाहते हैं। क्या ये बात सही है? या फिर option number D, make the lesson more interactive, enjoyable and interesting, कि हम क्या करना चाहते हैं, पाठों को बहुत ज़्यादा इंटरेस्टिंग बनाना चाहते हैं, इंटरैक्टिव बनाना चाहते हैं और बच्चे उसको एंजॉय करें रोचक तरीके से। अगर इसकी बात करें तो छोटे बच्चे होते हैं, हम बिल्कुल ऐसा ही काम करते हैं और उनकी किताबों में कई बार बड़ी-बड़ी फोटो भी लगी होती हैं, रंगदार फोटो लगी होती हैं, जिससे बच्चे क्या करें, बच्चे अपनी पढ़ाई को एंजॉय कर पाएं, आनंद ले पाएं। सो ऑप्शन नंबर आपको क्या लगता है, हम एलिमिनेशन मेथड को यूज करेंगे। सबसे पहले हम उन ऑप्शंस को बाहर निकाल देंगे जो हमें लगता है कि जो ऑप्शन बिल्कुल ही गलत हो सकते हैं। अगर हम ऑप्शन नंबर ए की बात करें तो यहां पर सिलेबस पूरा करने की बात कही जा रही है, जो भी पाठ्यक्रम है, क्या हम ऐसा करते हैं कि हमने जल्दी जल्दी से सिलेबस खत्म करना है? सो बिल्कुल भी नहीं, ये जवाब यहां पर गलत होगा। आप अब आप बताइए आपको क्या लगता है, क्या ये जवाब सही होगा कि गलत होगा? सो ऑप्शन नंबर हम पहले तो ए को निकालेंगे, जहां जहां पर आपको ए दिखेगा आप उन ऑप्शंस को बाहर निकाल सकते हैं। जैसे कि ऑप्शन नंबर दो में दिया है, मतलब ऑप्शन नंबर दो को हमने काट दिया, तो तीन में भी ऑप्शन नंबर बी की बात कही जा रही है, सो ऑप्शन नंबर बी को भी हमने काट दिया। बट अगर हम बात करें इसमें फिर ए और बी को, माफ करिएगा बी नहीं, हमने डी काटना था क्योंकि यहां पर ए थी। ऑप्शन नंबर चार में आप ए देख सकते हैं, मैं इसको इरेज कर देता हूं यहां पर, क्योंकि आप देख सकते हैं हमने ऑप्शन ए को काटना था क्योंकि ए में जो बात कही जा रही है सिलेबस के रिगार्डिंग थी, तो हमने जो चार ऑप्शन है ए सी डी लिखा है इसको भी हम काट देंगे। अब ऑप्शन बचे आपके पास ए और थ्री, फर्स्ट और थ्री ऑप्शन है, इसको आप बताएं आपको क्या लगता है कौन सा ऑप्शन सही होने वाला है। सो आप देख सकते हैं यहां पर ऑप्शन नंबर जो आपका थ्री होगा ये बिल्कुल सही होगा। क्यों? क्योंकि जो तीनों बात कही गई हैं, हम बच्चों को, लर्नर्स को क्या करना चाहेंगे, एनकरेज करना चाहेंगे कि वो अपनी कहानियां खुद लिखें, इससे उनकी क्रिएटिविटी भी बढ़ेगी। सो ऑप्शन नंबर बी बिल्कुल सही है। बी के साथ साथ अगर आप सी देखेंगे तो हम बच्चों को क्या करना चाहते हैं, अवेयर करना चाहते हैं diversity in language and culture में। सो बिल्कुल ये बात भी ठीक है। और ऑप्शन नंबर डी देखें कि हम बिल्कुल हम चाहेंगे कि हम जो लेसन पढ़ा रहे हैं वो ज़्यादा इंटरेक्टिव हो, बच्चे उसको एंजॉय करें और इंटरेस्टिंग बातें सबको लगें। सो बी सी डी और ये तीनों जो चीजें हैं वो ऑप्शन नंबर थ्री में आपको देखने को मिल जाएंगी। सो ऑप्शन नंबर तीन के साथ आप जा सकते हैं। सो ऑप्शन नंबर थ्री को आप लगाएंगे टिक और यही आपका सही जवाब होगा। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगले प्रश्न में आपसे पूछा जा रहा है which of the following options is a major objective of teaching EVS from class one to fifth, कि निम्नलिखित में से कौन सा विकल्प कक्षा एक से पांच तक को बच्चों के लिए ईवीएस पढ़ाने का एक मुख्य उद्देश्य है। आपको क्या लगता है कि आप जो ऑब्जेक्टिव है मेन ईवीएस पढ़ाने का, क्योंकि हम प्राइमरी क्लासेस की बात की बात कर रहे हैं और ये ईवीएस का जो पोर्शन है वो मेनली प्राइमरी टीचर से ही पूछा जाता है, तो आपको बताना है कि कौन सी ऑप्शन ऐसी है जिसमें आपको पता लगेगा कि मेन ऑब्जेक्टिव होता है ईवीएस पढ़ाने का। सो ऑप्शंस को पढ़ेंगे और अपना जवाब है वो खुद ही अपने आप हमें समझ आ जाएगा। देखते हैं, acquiring skills to carry out hands on activities independently, कि स्वतंत्र रूप से व्यवहारिक क्रियाकलापों को करने के लिए कौशल प्राप्त करना। ऑप्शन नंबर दो, preparing students for studying science at the middle level. यहां पर बात कही जा रही है कि विद्यार्थियों को मिडिल स्तर पर विज्ञान पढ़ने के लिए तैयार करना। या फिर ऑप्शन नंबर तीन, developing in depth understanding of the basic concept of the subject, की विषय की मूल अवधारणाओं की गहन समझ विकसित करना। या फिर option number D, helping learners link classroom learning to life outside the school, की शिक्षार्थियों को शिक्षा कक्षा के अधिगम को स्कूल के बाहर के जीवन से जोड़ने में मदद करना। अगर हम सही बात की करें, सही जो ऑप्शन होगी आपकी, हो सकता है एक से ज्यादा ऑप्शन ज्यादा सही हो, बट हमने वो ऑप्शन को चूज करना है जो सबसे ज्यादा सही हो। सो ऑप्शन को देखें और आप बताएं कि आपको क्या लगता है कौन सा जवाब सही होने वाला है। सही जवाब की बात करें तो आपका ऑप्शन नंबर जो डी है वो ज्यादा सही होगा, क्योंकि जब बच्चा क्लासरूम में याद की गई चीजों को, सीखी गई चीजों को जोड़ पाएगा स्कूल के बाहर वाली जिंदगी के साथ, तो सबसे मुख्य उद्देश्य यही होगा उसका ईवीएस पढ़ने का। बात तो अगर ऑप्शन नंबर एक, दो, तीन में देखें तो कुछ हद तक ये सारी बातें ठीक ठाक ही लिखी हुई हैं, बट ऑप्शन नंबर जो चार है वो कुछ ज़्यादा अच्छे से हमें बात बताई हुई है। सो, हम क्या करते हैं, बच्चों ने जो क्लास में सीखा उसको असल जिंदगी में क्या कर पाएं, इंप्लीमेंट कर पाएं, बाहर की चीज़ों से क्लास में चीज़ी हुई, सीखी हुई चीज़ों को जोड़ पाए, यही उसका मेन ऑब्जेक्टिव है ईवीएस पढ़ाने का। क्लास एक से लेकर पाँच तक के प्राइमरी बच्चों की हम बात कर रहे हैं। सो ऑप्शन नंबर चार को आप लगा सकते हैं टिक, और इसी के साथ हम चलेंगे अपने अगले प्रश्न पर। अगला प्रश्न पढ़ें। अगले प्रश्न में लिखा हुआ है, एक ईवीएस टीचर हैं, demonstrate an experiment in class in which an egg sinks in a tumbler with water but floats upon adding salt to the water. Which of the following is the most appropriate explanation she can give to students inquiry? एक ईवीएस शिक्षक कक्षा में एक प्रयोग प्रदर्शित करता है जिसमें एक अंडा पानी के ग्लास में डूब जाता है लेकिन पानी में नमक मिलाने पर तैरता है। विद्यार्थियों की पूछताछ के लिए वह निम्नलिखित में से कौन सी सबसे उपयुक्त व्याख्या दे सकती है? यहाँ पर एक टीचर ने क्या किया, टीचर बच्चों को एक एक्सपेरिमेंट के बारे में सिखा रहे हैं। इस एक्सपेरिमेंट में टीचर ने क्या किया, एक अंडा लिया, उस अंडे को एक जग था कह सकते हैं या फिर एक ग्लास था, उसमें पानी भरा हुआ था। जब उन, उन्होंने उस पानी में उस अंडे को डाला तो अंडा डूब गया। उसके बाद इन्होंने क्या किया, उस पानी में कुछ नमक डाल दिया। अब नमक डालने के बाद जब उन्होंने अंडे को अंदर डाला ना, तो अंडा था वो तैरने लग गया। तो इससे आपको क्या लगता है कि टीचर को क्या करना चाहिए? अगर बच्चा इसके बारे में पूछता है कि इसके बारे में समझाइए, तो आपको क्या लगता है कि टीचर को क्या करना चाहिए, क्या जवाब देना चाहिए? अभी आप ऑप्शंस को पढ़ेंगे और सही जवाब देंगे। Allow each student to conclude on their own by adding different items in water, कि प्रत्येक विद्यार्थी को पानी में विभिन्न वस्तुएं डालकर स्वयं निष्कर्ष निकालने देंगे। कि हम बच्चों को बोलेंगे कि आप पानी में ना अलग-अलग चीजें डाल के खुद ही जो कंक्लूजन है वो निकाल लो। जैसे कि कभी उन्होंने पानी में पेन डाल दिया, कभी इरेजर डाल दी, कभी शॉर्पनर डाल दिया, अलग-अलग तरह की जो चीजें थी वो पानी में डालकर खुद एक्सपेरिमेंट करें। या फिर ऑप्शन नंबर दो, the egg floats due to density of water, कि पानी के घनत्व के कारण अंडा तैरता है। क्या टीचर के द्वारा यह जवाब दिया जाएगा या फिर बच्चा, बच्चे को जवाब दिया जाएगा you will learn the correct reason in higher classes, कि आप बड़ी कक्षाओं में इसके बारे में सीखेंगे, अभी हम आपको इसके बारे में नहीं बताएंगे, अभी आप जो हमसे पूछ रहे हो। आपको क्या लगता है एज अ टीचर आप ऐसा करेंगे? या फिर ऑप्शन नंबर चार, conduct and observe the experiment with different amount of salt, कि अलग-अलग मात्रा में नमक के साथ प्रयोग करेंगे और उसका अवलोकन करेंगे। कि आप बच्चों को बुलाएंगे और नमक की जो मात्रा होगी वो कम करेंगे, ज़्यादा करेंगे और इसके साथ ही बस मतलब समाप्त कर देंगे। आपको क्या लगता है कौन सा जवाब ज़्यादा सही होने वाला है? तो हमने क्या बात की, हमने एक एक्सपेरिमेंट की बात की। अभी हमने बच्चों को समझाना है कि ये होता क्यों है, इसके लिए टीचर को क्या करना पड़ेगा। ऑप्शन नंबर अगर आप तीन को देखते हैं, तीन को सबसे पहले हम क्या करेंगे, एलिमिनेट कर देंगे। तीन को सबसे पहले एलिमिनेट क्यों करेंगे, इससे तो हम बच्चे को डीमोटिवेट करने का काम कर रहे हैं, क्योंकि अगर हमने ये बात कह दी कि आप इसके बारे में बड़ी क्लासों में सीखोगे तो ये एक्सपेरिमेंट करने का फायदा ही क्या हुआ। सो ऑप्शन नंबर तीन को एलिमिनेट करेंगे। अगर आप ऐसा करेंगे, मान लीजिए आप बच्चों को बोल देते हैं कि हम बड़ी कक्षाओं में इसके बारे में पढ़ेंगे, तो बच्चा हो सकता है उसकी जो क्यूरियोसिटी है वो खत्म हो जाए, इन फ्यूचर वो ऐसे क्वेश्चन पूछेगा ही नहीं। अगर हम बात ऑप्शन ए की करें तो इसमें बताया गया है कि हम सभी बच्चों को बोलेंगे कि अलग-अलग चीज़ें डालकर देखें, बट इस ये काम करने से क्या उसको अंडे और नमक के बारे में जो जानकारी मिलनी चाहिए थी क्या वो मिलेगी? बिल्कुल भी नहीं मिलेगी। ऑप्शन नंबर चार को देखें कि हम इसमें कह रहे हैं कि हम नमक डालेंगे, नमक को ज़्यादा करेंगे, कम करेंगे, इसके साथ हम एक्सपेरिमेंट करेंगे। कुछ हद तक इस बात को हम सही मान सकते हैं, बट ये तो आगे की बात आ गई। जब बच्चे को इस एक्सपेरिमेंट के बारे में समझ आ गया था उसके बाद की हम बात कर रहे हैं। सो ऑप्शन नंबर चार को भी हम एलिमिनेट करेंगे, बट ऑप्शन नंबर दो की बात करें तो इसमें बताया जा रहा है कि the egg floats due to density of water. हम बच्चों को समझा रहे हैं कि जो अंडा है वो डेंसिटी की वजह से तैरता है। डेंसिटी को हम घनत्व कहते हैं। मान लीजिए जैसे कि पानी था, पानी की जो डेंसिटी थी वो क्या थी, वो कम थी, बट अंडे की जो डेंसिटी थी वो जो घनत्व था वो कह सकते हैं ज्यादा था। जब अंडे का घनत्व ज्यादा था तो वो पानी में डूब गया, बट जब हम बात करते हैं कि हमने नमक मिला दिया पानी में, फिर पानी की जो डेंसिटी थी, पानी का घनत्व बढ़ गया और अंडे का कह सकते हैं जो घनत्व था वो क्या हो गया, वो कम हो गया, जिसकी वजह से नमक डालने के बाद पानी का जो डेंसिटी थी वो बढ़ने के बाद अंडा था वो तैरने लग गया, क्योंकि अंडे की जो डेंसिटी थी वो कम हो गई। अगर पानी की बढ़ी है तो अंडे की तो अपने आप ही कम हो जाएगी। अगर हम उसको साइंटिफिकली इस प्रश्न का जवाब देंगे तो ये बात बच्चे को समझ आ जाएगी कि ये साइंस की वजह से, इस रीजन की वजह से होता है। सो इसलिए आप ऑप्शन नंबर दो को क्या लगाएंगे, आप ऑप्शन नंबर दो को बिल्कुल ही सही लगाने वाले हैं। इसी तरह से हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। ऑप्शन नंबर दो को टिक करने के बाद अगर आप क्वेश्चन नंबर आठ को देखते हैं तो यहां पर आपसे क्या पूछा जा रहा है कि हमने असर्शन की जो सेंटेंस है वो पढ़ना है, उसके बाद हमने रीजन पढ़ना है। यहां पर एक सेंटेंस दिया होगा पहले में, फिर हमने उसको देखना है कि जो यहां पर बात कही गई है क्या वो सही है कि गलत है। और दूसरे ऑप्शन में यहां पर हमें जो बात बताई गई होगी वो बताई गई होगी कि ऑप्शन ए में जो बात कही गई है क्या वो सही है, और सही है तो क्या जो ऊपर दी गई डेफिनेशन थी उसको जो सेंटेंस पूरा करेगा। ऑप्शन नंबर जो आर में रीजन दिया गया है, कारण दिया गया है, क्या वो सही है कि नहीं सही? अब हम देख लेते हैं कि यहां पर लिखा क्या हुआ है। Learning of EVS needs to be oriented to process skills relating to observation, identification, classification etcetera कि ईवीएस के सीखने को अवलोकन, पहचान, वर्गीकरण आदि से संबंधित प्रक्रिया कौशल के लिए उन्मुख होने की आवश्यकता है। और कारण में लिखा हुआ है, through acquiring various process skills the learning outcome of EVS learning are expected to be achieved, कि विभिन्न प्रक्रिया कौशल प्राप्त करने के माध्यम से ईवीएस के सीखने के परिणामों को हासिल करने की संभावना होती है। सही ऑप्शन की बात करें तो आपको क्या लगता है, ऑप्शन नंबर जो ए है, मतलब कि असर्शन में जो बात कही गई है वो बिल्कुल ही ठीक है, क्योंकि ईवीएस में हम सिर्फ फैक्चुअल नॉलेज नहीं पढ़ते, ईवीएस में हम काफ़ी सारी चीज़ें ऐसे पढ़ते हैं जो कि फैक्चुअल नॉलेज से ज़्यादा होती है, जिसमें ऑब्जर्वेशन की ज़रूरत पड़ती है, आइडेंटिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती है, क्लासिफिकेशन की ज़रूरत पड़ती है। इसलिए तो हम कहते हैं कि ईवीएस में हमें सिर्फ ऐसा नहीं है कि कुछ चीज़ें याद करनी है, इसमें हमने चीज़ों को समझना है, क्योंकि इसमें सिर्फ फैक्चुअल नॉलेज नहीं होती, स्टैटिक जीके नहीं होती। सो ऑप्शन ए तो बिल्कुल सही कहा गया है। ऑप्शन नंबर हम जो अगर हम रीजन की बात करें, through acquiring various process skills the learning outcomes of EVS learning are expected to be achieved, कि विभिन्न प्रक्रिया कौशल प्राप्त करने के माध्यम से ईवीएस के सीखने के परिणामों को हासिल करने की जो संभावना होती है वो होती है। ये बात भी बिल्कुल ठीक कही गई है। जैसे कि हम बच्चों को काफ़ी सारी जो स्किल्स हैं वो सिखाते हैं, अगर बच्चों ने ये स्किल सीख ली है तो बच्चे क्या हो पाएंगे, बच्चे और ज़्यादा योग्य या फिर कैपेबल हो पाएंगे चीज़ों को एक्सप्लोर करने के लिए। वो अपनी खोज खुद करेंगे, एनालाइज वगैरह खुद कर पाएंगे और अपने सेंस की मदद से जो भी उनके आसपास चीज़ें हो रही हैं उनके साथ कह सकते हैं कि वो अपनी नॉलेज खुद क्रिएट कर पाएंगे। सो बिल्कुल ये बात भी ठीक कही गई है और ये ऑप्शन नंबर ए को कह सकते हैं कि रीज़न जो दिया गया है वो बिल्कुल सही है। सो आप देख लें कि यहाँ पर कौन सा ऑप्शन सही हो सकता है। सो ऑप्शन नंबर अगर आप दो को देखेंगे, both A and R are true, कि दोनों ही सही हैं और इसकी जो करेक्ट एक्सप्लेनेशन दी गई है वो बिल्कुल ठीक है। सो ऑप्शन नंबर दो आप लगा सकते हैं टिक पर। अभी आप हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। यहां पर पूछा जा रहा है कि an EVS teacher should lay emphasis on dash while preparing question paper for summative assessment. Summative assessment के बारे में आपने सुना होगा, फॉर्मेटिव असेसमेंट के बारे में आपने जरूर सुना होगा। तो यहां पर कहा जा रहा है कि एक ईवीएस के जो शिक्षक हैं योगात्मक मूल्यांकन के लिए प्रश्न पत्र तैयार करते समय क्वेश्चन पेपर उनके द्वारा बनाया जा रहा है तो डैश पर जोर देना चाहिए। आपको क्या लगता है कि उनको किस चीज पर जोर देना चाहिए? आपको यह तो पता होगा कि जो ये टेस्ट है समेटिव असेसमेंट की हम बात कर रहे हैं, ये लास्ट में लिया जाता है, या तो कह सकते हैं छह महीने बाद लिया जाएगा समेटिव असेसमेंट को, या तो पूरे साल के बाद हम लास्ट में, हम टर्म के एंड में समेटिव असेसमेंट को कंडक्ट करवाते हैं। इसके बाद आप बताएं आपको क्या लगता है इसमें कौन सी बात पर ज्यादा जोर देना चाहिए? Length and objectives of the question paper, कि हमें इसमें प्रश्न पत्र की लंबाई और उद्देश्य पर जोर देना चाहिए, या फिर ऑप्शन नंबर दो content coverage and objectives of the question paper, कि प्रश्न पत्र की जो सामग्री है उसकी कवरेज और उद्देश्य पर जोर देना चाहिए, या फिर option number three total marks and content coverage of the question paper, कि प्रश्न पत्र के कुल अंक और सामग्री कवरेज पर हमें जोर देना चाहिए, या फिर ऑप्शन नंबर लास्ट जिसमें हमने जिसमें बात कही गई है कि length and total marks of the question paper, कि क्वेश्चन पत्र की लंबाई और कुल अंक कितने होने चाहिए। ये तो बात मैटर नहीं करती, लेंथ वाली बात बिल्कुल मैटर नहीं करेगी। ऑप्शन नंबर चार को हम सबसे पहले एलिमिनेट करेंगे। ऑप्शन नंबर अगर आप फर्स्ट को देखो, length and objective of the question paper, यहां पर भी लेंथ की बात कही जा रही है, हम इसको भी एलिमिनेट करेंगे। अभी आपके पास ऑप्शन रह गए ऑप्शन नंबर दो और तीन। यहां पर बात कही जा रही है कि content coverage and objective of the question paper, कि जो भी यूनिट में सिलेबस था उसकी कंटेंट की कवरेज कितनी थी और क्वेश्चन पेपर के जो ऑब्जेक्टिव थे उसको भी हम ध्यान में रखेंगे। सो बिल्कुल ऑप्शन नंबर आप चलेंगे दो के साथ, ऑप्शन नंबर दो को आप लगाएंगे टिक और हम तीन को भी एलिमिनेट करेंगे क्योंकि यहाँ पर टोटल मार्क्स की बात कही जा रही है। कंटेंट कवरेज तो चलो ठीक है, ये कुछ हद तक कुछ हद तक हम सही कह सकते थे, बट ऑप्शन नंबर दो के साथ हम चलेंगे। इसी के साथ चलते हैं आज के अगले प्रश्न पर। Which of the following is not a learning outcome in EVS for student of class third, कि कक्षा तीन के विद्यार्थियों के लिए ईवीएस में निम्नलिखित में से कौन सा सीखने का परिणाम अधिगम प्रतिफल नहीं है। किसकी बात कही जा रही है? एक तो इन्होंने लिखा है नहीं, कि कौन सा इसमें से नीचे दिए गए ऑप्शंस में आप आप मान के चलिए कि आप बच्चों को ईवीएस पढ़ा रहे हैं, कक्षा तीन के बच्चे हैं, और इसमें से कौन सा आउटकम नहीं होना चाहिए, सीखने का जो परिणाम है वो नहीं होना चाहिए। ऑप्शन नंबर एक को देखते हैं कि voices opinion on good and bad touch, कि अच्छे और बुरे स्पर्श पर अपनी राय व्यक्त करना। आपको क्या लगता है कि ये होना चाहिए परिणाम बच्चों को सिखाने का, और आपने इस बात का भी ध्यान रखना है, यहाँ पर इन्होंने नहीं कहा है, मतलब जो ऑप्शन आपको सही लगेगा ना, मतलब वो होगा, कह सकते हैं कि वो आउटकम है जो आपको लगेगा कि जो परिणाम नहीं होना चाहिए। अगर बच्चों को हमने ईवीएस सिखाई है तो कौन सा परिणाम नहीं होना चाहिए, आपने उसका जवाब देना है। सो ऑप्शन नंबर ए तो मेरे को ठीक लगता है कि ये परिणाम होना चाहिए और इन्होंने ये परिणाम नहीं होना चाहिए ये पूछा है। क्वेश्चन नंबर दो को देखते हैं। Voices opinion on issues observed, experienced and related to social practices such as discrimination in ownership of resources, कि देखे गए, अनुभव किए गए मुद्दों पर आवाज उठाना और समाज की प्रथाओं से संबंधित करना, जैसे संसाधनों के स्वामित्व में भेदभाव। कि जो हम चीजों को देख पाते हैं, जिन चीजों को हम अनुभव कर पाते हैं, उन मुद्दों पर आवाज उठा सकते हैं। जैसे कि कोई समाज में ऐसी प्रथा है जो कि नहीं होनी चाहिए, अगर किसी के साथ भेदभाव हो रहा है तो हम उस पर आवाज उठा रहे हैं, क्या ये ईवीएस पढ़ाने का परिणाम हो सकता है? आप बताइए। इसके बाद देखते हैं ऑप्शन नंबर तीन कि observe rules in a few local indoor outdoor games, कि कुछ स्थानीय इंडोर आउटडोर खेलों में नियमों का अवलोकन करना। जैसे कि जो हम गेम्स बच्चों को प्ले करने के लिए कहते हैं तो उनके रूल्स को ऑब्जर्व करना, जिसके कारण बच्चों का कह सकते हैं कि सोशल और फिजिकल डेवलपमेंट हो सकता है। तो ये ऑप्शन भी ठीक है अगर हम यहाँ पर सीखने के परिणाम की बात करते हैं ईवीएस सिखाने के बाद। सो ऑप्शन नंबर एक, दो और तीन बिल्कुल सही है। अगर हम बात करते हैं ऑप्शन नंबर चार की, तो ये आपका जवाब इस नहीं की वजह से सही होने वाला है, क्योंकि कक्षा में कक्षा की दिशाओं की पहचान करना ये तो कोई ऑब्जेक्टिव नहीं है अगर हम बच्चों को ईवीएस सिखा रहे हैं। सो ऑप्शन नंबर ए चार जो लिखा है इसके साथ हम चलेंगे, इसी को हम सही जवाब मानेंगे, क्योंकि बाकी जो तीन जवाब दिए गए हैं ये सारे ऑब्जेक्टिव हैं बच्चों को ईवीएस पढ़ाने के लिए। बच्चे अगर ईवीएस पढ़ पा रहे हैं, सीख रहे हैं, तो इसका मतलब ये है कि हमने बच्चों को अच्छे ढंग से ईवीएस सिखाई है और यही मेन ऑब्जेक्टिव भी है, मेन कंक्लूजन या फिर आउटकम भी है। ऑप्शन नंबर चार के साथ चलेंगे। अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। You have to select EVS text books for your students of class third to fifth. आपने क्या करना है, बच्चों के लिए ईवीएस की किताबें चुननी है। Which of the following criteria is most appropriate for this purpose. नीचे दिए गए कुछ ऑप्शंस हैं, आपको बताना है कि नीचे दिए गए क्राइटेरिया में से सबसे अच्छा वाला क्राइटेरिया कौन सा होगा इस काम को पूरा करने के लिए। आपने आपको कक्षा तीन से पाँच तक के अपने विद्यार्थियों के लिए ईवीएस की जो पाठ्य पुस्तकें हैं उसको चूज करना है। इस उद्देश्य के लिए निम्नलिखित में से कौन सा मानदंड सबसे उपयुक्त है, अच्छा है। पढ़ लेते हैं। Picture in the book should be big and colourful. छोटे बच्चों की जो किताबें होती हैं उसमें जो फोटोज़ होती हैं वो बहुत ही रंग बिरंगी होती हैं और उनको रंगीन होना चाहिए, ऐसा यहाँ पर लिखा हुआ है। ऑप्शन नंबर दो में लिखा है the language should be simple, कि जो भाषा उसमें इस्तेमाल की जाती है वो बहुत ही सिंपल होनी चाहिए और जो बच्चों का जो मेंटल लेवल है उसके अकॉर्डिंग ही होनी चाहिए। अब ऐसा तो नहीं होना चाहिए कि बच्चे पढ़ रहे हैं तीसरी क्लास में और उनको ऐसी किताब प्रोवाइड की गई है जो दसवीं क्लास के बच्चों को लगती है। सो इसमें यह बात कही गई है। ऑप्शन नंबर अगर हम तीन की बात करें तो इसमें कहा गया है कि text book should be illustrated and appealing to students, कि बच्चों को क्या होना चाहिए कि जो टेक्स्ट बुक हमें प्रोवाइड करवाई जा रही है बच्चों को वो illustrated and appealing to students, की पाठ्य पुस्तक को सचित्र और विद्यार्थियों के लिए आकर्षक होना चाहिए। या फिर ऑप्शन नंबर चार, a text book should be child oriented होनी चाहिए और उसमें कोई भी स्टीरियोटाइप वाली बात नहीं कही जानी चाहिए, डेरोगेटरी बात नहीं होनी चाहिए, attitude based on gender, caste and class and religion, की पाठ्य पुस्तक बाल उन्मुख होनी चाहिए तथा लिंग, जाति, वर्ग और धर्म के आधार पर किसी भी रूढ़िवादी या फिर अपमानजनक व्यवहार से रहित होनी चाहिए। आपको क्या लगता है इसमें सबसे अच्छा जवाब कौन सा होना चाहिए? हो सकता है आपको लगे कि इसमें एक से जो ज़्यादा जवाब है वो सही होंगे, बट हो सकता है कि इसमें एक जो जवाब होगा वो बाकी तीन जवाब से ज़्यादा अच्छा हो और आप आपने उसी सबसे सही वाले जवाब को ही चूज़ करना है। तो आप थोड़ा बहुत सोच सकते हैं, वीडियो को पॉज भी कर सकते हैं। इसके बाद आपने बताना है कि सबसे अच्छा जवाब कौन सा है। बिल्कुल ऑप्शन नंबर ए भी हमें ठीक लगता है, बी भी ठीक लगता है, थ्री भी ठीक लगता है, बट सही जवाब है आपका ऑप्शन नंबर चार। इसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। चाइल्ड ओरिएंटेड की बात की जा रही है यहाँ पर। चाइल्ड ओरिएंटेड मतलब बाल उन्मुख होनी चाहिए। बाल उन्मुख को अगर हम ध्यान से देखेंगे तो यहाँ पर मानसिक स्तर की बात कही जा रही है ना, सो इसके साथ हम रिलेट कर सकते हैं कि इसमें ये वाली बात तो इन्होंने इंक्लूड कर दी है कि जो बच्चों की जो किताबें डिज़ाइन की जाती हैं वो बच्चों की जो ज़रूरतें होती हैं, बच्चों की जो रुचि होती है, बच्चों का जो बौद्धिक विकास होता है उसको ध्यान में रखते हुए ही इसके कंटेंट को बनाया जाता है जिससे बच्चे अच्छे तरह से सीख पाएँ। ये तो हमने की चाइल्ड ओरिएंटेड की बात। इसके बाद हम बात करते हैं इंक्लूसिविटी की। इसका मतलब यह है कि जो इसमें स्टीरियोटाइप वर्ड दिया गया है कि बच्चे को जो भी किताब प्रोवाइड की जा रही है उसमें कोई स्टीरियोटाइप वाली बात ना लिखी हो और जो किताब उसमें प्रोवाइड करवाई जा रही है बच्चा क्या करे, बच्चा बहुत ही अच्छा फील करे, रिस्पेक्टेड फील करे जब वो किताब को पढ़े। और इसके बाद जो क्वालिटी वाली चीज़ें होती हैं वो काफ़ी ज़्यादा अच्छी होनी चाहिए, कलरफुल पिक्चर तो होनी ही चाहिए। इसके साथ साथ जो उसमें भाषा यूज़ की गई है वो भी बहुत ईजी होनी चाहिए। कुल मिलाकर यहाँ पर बात कही जा रही है कि सारी जो आ, कह सकते हैं कि क्वालिटीज़ हैं वो किताब में होनी चाहिए और ये बात कही गई है ऑप्शन नंबर चार में। ऑप्शन नंबर चार को आप लगा सकते हैं टिक। और अब हम चलते हैं अगले प्रश्न पर। Read the following statement and choose the correct options. Assertion में बात कही जा रही है primary level EVS has theme instead of topics, कि प्राइमरी लेवल के जो बच्चे होते हैं प्राइमरी स्तर पर ईवीएस के विषयों के बजाय थीम है, मतलब कि हमें टॉपिक नहीं दिए होते, हमें वहां पर थीम दी होती हैं। इसका क्या रीजन हो सकता है? इन्होंने रीजन बताया है कि theme based EVS learning is easy for teacher and student as compare to topics, कि जो विषय होते हैं विषय की तुलना में थीम आधारित जो ईवीएस सीखना शिक्षकों और विद्यार्थियों के लिए बहुत ज़्यादा आसान होता है। तो आपको क्या लगता है, क्या ये दोनों बात गलत है या फिर दोनों बात सही है, या फिर एक बात गलत है दूसरी बात सही है, या फिर एक बात सही है और दूसरी बात उसको बता भी रही है कि ये दोनों बात बिल्कुल ही सही है। सो हम बात करते हैं सही जवाब की। आपका जो सही जवाब होने वाला है both A and R are true, कि ये दोनों ही सही है। क्यों सही है इसके बारे में भी मैं आपको बता देता हूं कि प्राइमरी लेवल पर जब हम बच्चों को पढ़ाते हैं वो थीमेटिक अप्रोच क्या करते हैं, थीमेटिक अप्रोच से हम बच्चों को पढ़ाते हैं, जिसकी वजह से कह सकते हैं कि ये टीचर्स के लिए स्टूडेंट्स के लिए इजी रहता है कंसेप्ट को समझने के लिए, उन कंसेप्ट को जोड़ पाते हैं एनवायरनमेंट से, डेली लाइफ से। सो कह सकते हैं ऑप्शन नंबर आपका जो दो है वो बिल्कुल सही जवाब होगा। चलते हैं नेक्स्ट प्रश्न पर। You want to encourage hands on activities for students of EVS, which of the following is the most appropriate activity. आप ईवीएस के विद्यार्थियों के लिए व्यवहारिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी क्रिया सबसे उपयुक्त मानी जाएगी? Map reading from a globe, कि ग्लोब से नक्शा पढ़ना, या फिर collecting coins on different countries, कि विभिन्न देशों के सिक्के एकत्रित करना, या फिर ऑप्शन नंबर तीन developing an EVS kit from available material, कि उपलब्ध सामग्री से ईवीएस किट विकसित करना, या फिर option number D drawing parts of different plants on a chart, कि एक चार्ट पर विभिन्न पौधों के भागों का जो चित्र है वो बनाना। बात करते हैं कि हम क्या करना चाहते हैं, हम बच्चे को इनकरेज करना चाहते हैं, उत्साहित करना चाहते हैं, प्रोत्साहित करना चाहते हैं हैंड्स ऑन एक्टिविटीज के लिए। हैंड्स ऑन एक्टिविटीज हम किसको कहते हैं कि व्यवहारिक गतिविधियों, मतलब बच्चा करके सीखे। अगर हम बात करते हैं मैप रीडिंग की, अगर ग्लोब पर बच्चा मैप रीड करेगा तो उसमें न्यू क्या कर रहा है वो वो जो ऑलरेडी चीजें हैं उनको बस देख रहा है। ऑप्शन नंबर अगर हम बात करें बी में कि collecting coins on different countries, ये तो शौक हो सकता है कि दूसरी दूसरी जो देश हैं उनके देश की जो करेंसी है वहाँ के सिक्कों को इकट्ठा करना, सो ये तो शौक हो सकता है, बट इसमें बच्चे की कोई क्रिएटिविटी तो नहीं बाहर आने वाली। ऑप्शन नंबर अगर हम चार की बात करें तो यहाँ पर बच्चे की कह सकते हैं कि अगर वो किसी चीज़ को ड्रॉ करेगा तो बच्चे की इसमें कह सकते हैं कि क्रिएटिविटी तो शो करेगा, बट हमने यहाँ पर हैंड्स ऑन एक्टिविटीज़ की बात की है कि बच्चा करके सीखे उन चीज़ों को, व्यवहारिक की बात की जा रही है कि hands on activities for students of EVS की विद्यार्थी व्यवहारिक गतिविधियों को प्रोत्साहित करना चाहते हैं, तो ऑप्शन नंबर जो आपका कह सकते हैं तीन है वो बिल्कुल सही है। अगर मान लीजिए बच्चे ने ईवीएस किट को क्या करना है, आ, दिए गए मटेरियल में से उसने ईवीएस किट बनानी है, उपलब्ध सामग्री से ईवीएस किट को अगर विकसित करना चाहता है तो इससे क्या होगा, इसमें काफ़ी सारी चीज़ों को बच्चा इकट्ठा करेगा, उसको क्या करेगा, उसको एनालाइज करेगा और इससे बच्चा काफ़ी सारी चीज़ों को एक्सप्लोर कर सकता है। जो भी उसके सामने मटेरियल होगा उसकी उसको समझ होगी वो बढ़ेगी और जो टॉपिक्स होंगे ईवीएस के उसको भी समझ पाएगा। सो ऑप्शन नंबर आपका जो तीन है वो बिल्कुल सही जवाब होगा। इसी के साथ हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। Formative assessment of EVS is, आपको क्या लगता है ईवीएस के लिए रचनात्मक आकलन क्या है? Assessment for learning, assessment of learning, assessment as learning, assessment about learning. कि सीखने के लिए आकलन, सीखने का आकलन, अधिगम के रूप में आकलन, सीखने के बारे में आकलन। इसमें आपने कोई दो ऑप्शन चूज करनी है। अगर आप एलिमिनेशन मेथड को यूज करें तो फॉर्मेटिव असेसमेंट में हम किसकी बात करते हैं? फॉर्मेटिव असेसमेंट में हम टीचिंग के दौरान, मतलब हमने बच्चों को कोई भी चीज़ सिखाई है तो हम लेसन के दौरान या फिर यूनिट पढ़ाने के दौरान या फिर कोर्स के दौरान हम आ, क्या करना चाहते हैं, बच्चों में जो भी कमी है उसको इम्प्रूव करते हैं, उसको हम असेसमेंट फॉर लर्निंग कह देते हैं। सो ऑप्शन नंबर ए तो आपका सही जवाब होने वाला है। अभी बाकी के ऑप्शंस का हमें नहीं पता, तो अभी आप जिसमें ऑप्शन नंबर में ए नहीं है उसको हम एलिमिनेट कर सकते हैं। सो ऑप्शन नंबर एक को हमने एलिमिनेट कर दिया और चार को एलिमिनेट कर दिया। अभी आपका सही जवाब ए या फिर बी होगा या फिर ए या फिर सी होगा। अगर हम बी को देखें, यहां पर असेसमेंट ऑफ लर्निंग की बात कही जा रही है। असेसमेंट ऑफ लर्निंग हम मेनली समेटिव असेसमेंट को कहते हैं। समेटिव असेसमेंट कब ली जाती है? जब टर्म जो होता है वो खत्म हो जाता है या फिर लास्ट में हम समेटिव असेसमेंट लेते हैं। सो ऑप्शन नंबर अगर हम बात करें बी की, ये भी एलिमिनेट हो गया। सो अभी ऑप्शन आपके पास कौन सा बच गया? ऑप्शन नंबर तीन, ए और C, assessment as learning. Assessment as learning में जो बच्चे होते हैं वो खुद की असेसमेंट खुद ही करते हैं या फिर उनके जो साथ वाले साथी होंगे, उनके जो पीर्स होंगे, उनके द्वारा की जाती है। सो आ, अगर आप सही ऑप्शन की बात करें तो आपका सही जवाब क्या बना? ए और सी। इसको आप लगा सकते हैं टिक। और अब हम चलते हैं अपने अगले प्रश्न पर। अगला जो प्रश्न है उसके बारे में अगर हम बात करते हैं तो देखते हैं यहां पर आपको फिर से असर्शन और रीजन वाली स्टेटमेंट दी हुई है। असर्शन वाली स्टेटमेंट को देखते हैं। Field trips are an effective pedagogical strategy in EVS, कि ईवीएस में क्षेत्र भ्रमण प्रभावी शिक्षण शास्त्रीय रणनीति है। इसके बाद लिखा हुआ है कि field trips promote memorization of objects, events and places, कि क्षेत्र भ्रमण वस्तुओं, घटनाओं और स्थानों की याददाश्त को बढ़ावा देती है। तो आपको क्या लगता है कि जो भी यहाँ पर बात की जा रही है फील्ड ट्रिप्स की, जैसे कि आपको पता है कई बार बच्चों का एजुकेशनल टूर भी लगाया जाता है किसी हिस्टोरिकल प्लेसेस पर, किसी म्यूजियम में, तो उसका मेन ऑब्जेक्टिव क्या होता है कि बच्चे रियल लाइफ में वहां पर जाकर काफ़ी सारी चीज़ों को सीख पाएं। असर्शन में एक बात कही गई है और रीजंस में उसका रीजन दिया गया है। असर्शन में कहा गया है कि फील्ड ट्रिप्स क्या है, एक बहुत ही प्रभावशाली तरीका है अगर हम ईवीएस सिखाना चाहते हैं बच्चों को। और ऑप्शन नंबर दो में अगर हम बात करें, रीजन में बात करें, तो इन्होंने लिखा है कि फील्ड ट्रिप्स जो होती हैं वो मेमोराइज करने में मदद करती हैं। जैसे अगर बच्चे किसी जगह पर जाएंगे तो उन चीज़ों को काफ़ी टाइम तक याद कर पाएंगे क्योंकि वो उस जगह पर जाकर उन चीज़ों के बारे में सीखते हैं। सो ये बात आ, क्या आपको लगता है कि कौन सा जो ऑप्शन होगा वो सही होगा? अगर मैं अपनी बात करूं तो यहाँ पर जो आपका सही जवाब होगा, मुझे कौन सा लगता है सही जवाब होगा आपका both A and R are true, कि दोनों बात सही लिखी हुई हैं, ए भी सही है और आर भी सही है। इसी के साथ हम ये भी समझते हैं क्यों सही है, क्योंकि ए में जो बात कही गई है कि हम बच्चों को लेकर जाते हैं ट्रिप्स पर, तो ये बहुत अच्छा तरीका है, बच्चे वहाँ पर जाकर सीख पाते हैं और इसी तरह उनको चीज़ें हैं वो काफ़ी टाइम तक याद भी रह पाती हैं। और ये हमारा आज का लास्ट प्रश्न था। उम्मीद मैं यही करूंगा आपको सेशन पसंद आया होगा। अगर कुछ बातें आपको समझ में आई हैं, अगर आपको इस सेशन से हेल्प मिली है, तो आप हमारे इस चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें और इस तरह की जो वीडियोज़ है उसको प्राप्त करते रहने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन प्रेस कर लें। और ये जो पेपर था आपके पेपर 2023 में जो अगस्त में CTET का पेपर हुआ था, पेपर वन की मैं बात कर रहा हूं ईवीएस में, उनमें ये प्रश्न आए हुए थे। कल वाली वीडियो में हम अगले 15 प्रश्न को भी डिस्कस कर लेंगे। इस तरह से हमारा अगस्त 2023 में जो पेपर कंडक्ट करवाया गया था वो हमारा पेपर कंप्लीट हो जाएगा। और जब तक आपका CTET का पेपर नहीं हो जाता, हम रोज ही इसी तरह से ईवीएस के जो प्रश्न हैं वो सॉल्व किया करेंगे ताकि आपके जो नंबर हैं एग्जाम में वो अच्छे आ सके। सो इसी के साथ दीजिए इजाज़त। Thank you so much for watching. God bless you all.